खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की है। राज्य सरकार की भर्तियों में घोटाला करने वाले दोषियों के खिलाफ प्रदेश में पहली बार बड़े स्तर पर कड़ी कार्रवाई की गई है। देश का सबसे सख्त नकल विरोधी कानून लागू किया गया है। यह कानून अन्य राज्यों के लिए भी प्रेरणा है। अध्यक्ष जी, हमारी सरकार के कार्यकाल में जहाँ एक और पूंजीगत व्यय में वृद्धि की गई है, वहीं सुदृढ़ वित्तीय अनुशासन भी स्थापित हुआ है। पूंजीगत परिव्यय के सापेक्ष हमारी सरकार ने पूर्ववर्ती सरकारों से कम ऋण लिया है। हमारी सर, योजना है कि हम निरंतर राजकीय समेकन के पथ में पर, पर पथ पर गतिमान रहेंगे और राजस्व सरप्लस के चुनौतीपूर्ण लक्ष्य को बनाए रखेंगे। हम राजकोषीय घाटा स्तर को भी एफआरबीएम एक्ट की निर्धारित सीमा के अंतर्गत ही बनाए रखने के लिए प्रतिबद्ध हैं। बजट भाषण में प्राथमिकताओं का स्पष्ट उल्लेख कर हम अपनी जवाबदेहिता के दायित्व का निर्वहन कर रहे हैं। हमारी सरकार रिजल्ट ओरिएंटेड है। हमारा विश्वास है कि उत्तराखंड के की संचित निधि से व्यय की जा रही की गई धनराशि का समुचित प्रतिफल प्रदेश को मिलना चाहिए, इसलिए आउटकम पर फोकस कर रहे हैं। अध्यक्ष जी, इस गौरवशाली सदन ने समान नागरिक संहिता और नकल विरोधी कानून सहित अनेक महत्वपूर्ण विधायी कार्य कर दूसरे राज्यों को भी प्रेरणा दी है। मैं इस सम्मानित सदन से मैं इस सम्मानित सदन में इस बजट के माध्यम से अपनी सरकार का संकल्प प्रस्तुत कर रहा हूँ। यह एक संकल्प है जो युग पुरुष आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की सशक्त प्रेरणा एवं हमारे मुख्यमंत्री जी के कुशल नेतृत्व में संगीन और समावेशी विकास के साथ साथ इस दशक को उत्तराखंड का दशक बनाने के लिए अग्रसर हैं। यह एक संकल्प है जो हमारी मातृशक्ति, छात्र शक्ति, अन्नदाता और अपवंचित वर्गों को सशक्त करने करते हुए प्रगति मार्ग पर निरंतर आगे बढ़ने की प्रेरणा देगा। एक राज्य के रूप में हमारी प्रगति इनकी सामूहिक प्रगति पर ही निर्भर करती है। यह बजट एक संकल्प है जो प्रदेश में समता मूलक सामाजिक व्यवस्था स्थापित करने में सहायक होगा। यह सेवा, सुशासन और गरीब कल्याण को समर्पित बजट है। यह प्रदेश की आर्थिक तरक्की का फायदा समाज के हर वर्ग तक पहुंचाने का यंत्र है। यह प्रगतिशील सामाजिक संरचना का मार्ग प्रशस्त करेगा। यह बजट मार्टिन मार्टिन लूथर किंग के प्रेरक विचारों के अनुरूप सबको आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है। अगर आप उड़ नहीं सकते तो दौड़ें, दौड़ नहीं सकते तो चलें, अगर चल भी नहीं सकते तो रेंगते हुए चलें, लेकिन हमेशा आगे बढ़ते रहें। माननीय अध्यक्ष जी, माननीय अध्यक्ष जी, यह बजट जय उत्तराखंड का उद्घोष है। यह विकास के साथ साथ विरासत को समर्पित बजट है। यह बजट विरासत पर गर्व का एहसास कराता है और सांस्कृतिक स्थलों के समुचित विकास का सूत्रधार है। यह बजट अग्रणी उत्तराखंड की अवधारणा पर आधारित है। अग्रणी उत्तराखंड की हमारी अवधारणा परंपरा व प्रौद्योगिकी के तथा आधुनिक अवसंरचना व प्रकृति के साथ तालमेल रखते हुए सभी प्रदेशवासियों का और सभी क्षेत्रों का विकास करना है। हमारा प्रयास गाँव और शहर, पहाड़ और मैदान, स्त्री व पुरुष, युवा और बुजुर्ग, किसान और उद्यमी सबको बेहतरी का अवसर प्रदान करने का है। विकास का यह model economy, ecology, technology, innovation एवं अकाउंटेबिलिटी पर आधारित है। यह पारदर्शिता और दक्षता नागरिकों के लिए बेहतर जीवन, सुगमता और कारोबारी सुगमता को समर्पित बजट है। माननीय अध्यक्ष जी, यह बजट एक ऐसी संरचना, अवसंरचना का निर्माता है जो वर्तमान के साथ साथ भविष्य की आवश्यकता को ध्यान में रखकर निर्मित होगा। सशक्त उत्तराखंड के लक्ष्यों को समयबद्ध ढंग से प्राप्त करने में सहायक होगा और सतत विकास के लक्ष्यों को तीव्र गति से प्राप्त किया जा सकेगा। हमारी मंजिल सशक्त उत्तराखंड है। अग्रणी उत्तराखंड हमारी सरकार का विकल्प रहित संकल्प है। मैं देवभूमि की महान जनशक्ति की सामूहिक ऊर्जा से सशक्त उत्तराखंड के निर्माण के लिए वित्तीय वर्ष 2024-25 के बजट अनुमान प्रस्तुत कर रहा हूँ। वित्तीय वर्ष 2024-25 में कुल प्राप्तियाँ अट्ठासी हजार पाँच सौ सत्तानवे करोड़ ग्यारह लाख रुपए अनुमानित है, जिसमें साठ हजार पाँच सौ बावन करोड़ नब्बे लाख रुपया राजस्व प्राप्तियाँ तथा अट्ठाईस हजार चवालीस करोड़ इक्कीस लाख रुपया पूंजीगत प्राप्तियाँ हैं। वित्तीय वर्ष 2024-25 में राजस्व प्राप्ति में कर राजस्व छत्तीस हजार एक सौ छियालीस करोड़ सैंतालीस लाख रुपए है, जिनमें केंद्रीय करों में राज्य का अंश तेरह हजार छह सौ सैंतीस करोड़ पंद्रह लाख रुपए सम्मिलित है। राज्य के स्वयं के स्रोतों के कुल अनुमानित राजस्व प्राप्ति सत्ताईस हजार तीन सौ बयासी करोड़ सत्तर लाख रुपए में कर राजस्व बाईस हजार पाँच सौ नौ करोड़ बत्तीस लाख रुपए तथा करेत्तर राजस्व चार हजार आठ सौ तिहत्तर करोड़ अड़तीस लाख रुपया अनुमानित है। व्यय वर्ष 2024-25 में ऋणों के प्रतिदान अर्थोपाय अग्रिम सहित पर उन्नीस हजार एक सौ छत्तीस करोड़ तिरपन लाख रुपए ब्याज की अदायगी में के रूप में तथा छह हजार छह सौ छत्तीस करोड़ छः हज़ार छः सौ छत्तीस करोड़ चवालीस लाख रुपया, राज्य कर्मचारियों के वेतन भत्तों आदि पर लगभग सत्रह हज़ार एक सौ चौरासी करोड़ नवासी लाख रुपया, सहायता प्राप्त शिक्षण व अन्य संस्था संस्थाओं एवं कर्मचारियों के वेतन भत्तों के रूप में लगभग एक हज़ार तीन सौ पाँच करोड़ इकहत्तर लाख रुपया, पेंशन तथा अन्य सेवा निवृत्तिक लाभों के रूप में आठ हज़ार एक सौ पैंतालीस करोड़ पचास लाख रुपया व्यय अनुमानित है। वर्ष 2024-25 में कुल व्यय नवासी हज़ार दो सौ तीस करोड़ रुपया सात लाख रुपया अनुमानित है। कुल अनुमानित व्यय में से पचपन हज़ार आठ सौ पंद्रह करोड़ सतहत्तर लाख रुपए राजस्व लेखे का व्यय है तथा तैंतीस हज़ार चार सौ चौदह करोड़ तीस लाख रुपए पूंजी लेखे का व्यय है। समेतिक निधि में घाटा ऑब्लिक सरप्लस वर्ष 2024-25 के बजट में कोई राजस्व घाटा अनुमानित नहीं है, बल्कि चार हजार सात सौ सैंतीस करोड़ तेरह लाख रुपए का राज्य सरप्लस संभावित है एवं नौ हजार चार सौ सोलह करोड़ तिरतालीस लाख का राजकोषीय घाटा होने का अनुमान है, जो कि सकल राज्य घरेलू उत्पाद का 2.39 प्रतिशत है। यह F R B M act की निर्दिष्ट सीमा सीमा के अंतर्गत है। वर्ष 2024 के अनुमानित प्रारंभिक शेष छः हजार छः करोड़ सोलह लाख रुपए धनात्मक तथा वर्ष का अंतिम शेष तिहत्तर करोड़ रुपया बीस लाख तिहत्तर करोड़ बीस लाख रुपए धनात्मक रहना अनुमानित है। माननीय अध्यक्ष जी, मैं मंत्रिमंडल में अपने सहयोगियों के सहयोग तथा परामर्श के लिए आभार प्रकट करता हूँ। वित्त विभाग के अधिकारियों एवं कर्मचारियों ने बजट तैयार करने में जो सहायता मुझे दी है उसके लिए मैं उनका हार्दिक आभार प्रकट करता हूँ। मैं महालेखाकार उत्तराखंड का भी आभारी हूँ। मैं राजकोषीय राजकीय मुद्रालय रुड़की तथा एनआईसी के अधिकारी एवं कर्मचारियों को सहयोग के लिए धन्यवाद देना चाहता हूँ। अध्यक्ष जी, अंत में मैं प्रदेश की सम्मानित जनता की आशा व आकांक्षाओं का सम्मान करते हुए इन पंक्तियों को समर्पित करता हूँ कि मंजिल है अग्रणी उत्तराखंड, अभिलेख है उस संकल्प का, ये वचन ये वचन तो था, नियति भी थी, अब ये दशक उत्तराखंड का है। इन्हीं शब्दों के साथ आदरणीय अध्यक्ष जी, मैं वित्तीय वर्ष 2024-25 का आय व्यय प्रस्तुत करता हूँ।
सुनो, स्केल और स्पीड दोनों।
माननीय सदस्य माननीय सदस्य श्री प्रीतम सिंह जी द्वारा जो व्यवस्था का प्रश्न सदन में उठाया गया था, उस विषय में मैं बताना चाहती हूँ कि उत्तराखंड विधानसभा के अध्यक्ष द्वारा जारी किए गए प्रक्रिया संबंधी निर्देश का नियम 26 सत्रावसान के कारण व्यवगत प्रश्नों के निस्तारण के संबंध में है। इसके उप नियम जीरो एक में व्यवस्था है कि सत्रावसान की तिथि एक तक जितने भी तारांकित अथवा अतारांकित प्रश्न उत्तर हेतु स्वीकार किए जा चुके हों और जो सत्र के दौरान सदन में अनुत्तरित रह गए हों तथा सत्रावसान के फलस्वरूप व्यवगत हो गए हों, उन सब के लिखित उत्तर संबंधित प्रशासकीय विभाग द्वारा सत्रावसान की तिथि से एक माह के अंदर प्रश्नकर्ता सदस्यों के पास सीधे प्रेषित किए जा सकते हैं और ऐसी दशा में उनकी एक प्रति विधानसभा सचिवालय में भेजी जाएगी। इस प्रकार जिन प्रश्नों के लिखित उत्तर भेजे जाने की सूचना उक्त कालावधि के भीतर विधानसभा सचिवालय में प्राप्त हो जाएँ, उन्हें आगामी सत्र की कार्यसूची में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। श्री राजपाल द्वारा दिनांक 12 फरवरी 2024 से उत्तराखंड विधानसभा के वर्ष 2023 के द्वितीय सत्र का सत्रावसान किए जाने के उपरांत मेरे निर्देश पर विधानसभा सचिवालय के प्रश्न अनुभाग के पत्र संख्या अंठानवन विधानसभा पाँच प्र 2017 दिनांक 13 फरवरी 2024 द्वारा सभी माननीय सदस्यों को अवगत कराया गया कि आगामी सत्र के सन्निकट होने की संभावना को देखते हुए विगत सत्र के लिए सत्रावसान की तिथि तक स्वीकृत प्रश्नों के संदर्भ में माननीय अध्यक्ष विधानसभा द्वारा प्रक्रिया संबंधी निर्देश संख्या 26 एक के अंतर्गत कार्रवाई निलंबित कर दी गई है, जिसके फलस्वरूप आगामी सत्र में उत्तर हेतु प्रश्नों की सूचना तुरंत ग्रहण की जाएगी। इस प्रकार अल्प अवधि में अगला सत्र आहूत होने की संभावना को देखते हुए माननीय सदस्यों के अधिक से अधिक प्रश्नों के लिए के लिए जाने के उद्देश्य से मेरे द्वारा निर्देश संख्या 26 एक को निलंबित किया गया तथा विधानसभा की प्रक्रिया तथा कार्य संचालन नियमावली के संगत नियमों का असाधारण परिस्थिति में शिथिल किया गया। मैं समझती हूँ कि विधानसभा अध्यक्ष होने के नाते मेरा नैतिक दायित्व भी है कि सदन में माननीय सदस्यों के अधिक से अधिक प्रश्नों के उत्तर आ जाएँ और मेरी हमेशा प्रयास भी रहा है कि माननीय सदस्य के सभी प्रश्न उत्तरित हो जाएँ। जहाँ तक माननीय नेता प्रतिपक्ष द्वारा विधान मंडल दल के नेताओं और कार्य मंत्रणा समिति की बैठकों में विषय में कहा गया, मैं अवगत कराना चाहती हूँ कि शासन से शासन से सत्र का अनंतिम प्रस्तावित कार्यक्रम प्राप्त होने पर विधानसभा सचिवालय के अधिकारियों द्वारा विधानमंडल दल के नेताओं और कार्य मंत्रणा समिति की बैठक हेतु तिथि निर्धारित करने के संबंध में माननीय नेता प्रतिपक्ष, माननीय नेता बसपा तथा माननीय सदस्य श्री प्रीतम सिंह जी से लगातार मोबाइल पर संकर, संपर्क किया गया, किंतु आपके द्वारा तिथि और समय नहीं बताया गया।
माननीय नेता प्रतिपक्ष एवं माननीय सदस्य प्रीतम सिंह जी ने पिछली बैठक के बाद कार्य मंत्रणा समिति से त्याग पत्र दे दिया था, जिसका पत्र मुझे प्राप्त हुआ था, किंतु आपके लंबे संसदीय अनुभव के दृष्टिगत मेरे द्वारा आपका त्याग पत्र स्वीकार नहीं किया गया और इसकी सूचना विधानसभा सचिवालय द्वारा दूरभाष पर आपको दे दी गई थी। आपके साथ इस संबंध में वार्ता करने के लिए मेरे द्वारा और मेरे कार्यालय के द्वारा आपके मोबाइल पर संपर्क करने का प्रयास किया गया, किंतु आपके साथ वार्ता नहीं हो सकी। दिनांक 26 फरवरी 2024 से सत्र आहूत होने के कारण 25 फरवरी को कार्य मंत्रणा समिति की बैठक करना आवश्यक था। 25 फरवरी को आपके मोबाइल पर संपर्क न हो पाने के उपरांत साय साढ़े आठ बजे विधानसभा मंडल दल के नेताओं की बैठक तथा 9 बजे कार्य मंत्रणा समिति की बैठक आहूत किए जाने की सूचना आपको व्हाट्सएप पर भेज दी गई। माननीय नेता प्रतिपक्ष, माननीय नेता बसपा तथा माननीय सदस्य श्री प्रीतम सिंह के बैठक में उपस्थित न होने पर कोरम पूर्ण होने के उपरांत सदन के उपवेशनों का कार्यक्रम तय कर लिया गया। उक्त तथ्यों के आलोक में माननीय सदस्य श्री प्रीतम सिंह तथा माननीय नेता प्रतिपक्ष द्वारा उठाए गए व्यवस्था के इस प्रश्न को मैं अस्वीकार करती हूँ। अब हम उठते हैं सवा।